तो हलो गाई स्वागत आपका एक और नीव वीडियो में तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ होंडा होरने 2.0 वैसे तो ये 2.0 है लेकिन 2.0 कहने में मज़ा आता है तो इस बाइक का जो डिजिटल मीटर है उसमें हमें कौन कौन से फीचर्स मिल जाते है इसी की इनफॉर्मेशन मैं आपके साथ इस वीडियो में शेर करने वाला हूँ तो इनफॉर्मेशन को क्लियरली समझने के लिए आपको बस वीडियो को एंड तक देखना है सब कुछ आपको पता चल जाएगा तो चलिए वीडियो को शुरू करता है बीना किसी टाइम पास के तो सबसे पहले आप देख सकते है डिजिटल मीटर की लुकिंग कैसे आती है कापी शांदार लुकिंग आती है मुझे तो कापी पसंद है आपको कैसी लेकती है आप कमेंड में जरूर बाता ना तो फीचेस के अगर हम बात करें तो सबसे पहले इसमें जो ए ओडो मेटर देखने को मिल जाता है यानि कि हमारी बाइक अभी तक कितना चलिये इससे हमें पता चल जाता है कितना किलोमेटर हमारी बाइक चलिए साथ ही में ट्रीप A और ट्रीप B मिल जाता है जिसका यूज हम अपनी इसाब से कर सकते यानि कि अगर हमें कई जाना है तो हम जो ये ट्रीप A ये आप फिर ट्रीप B को जिरो कर दे और आने के बाद देख लिए कि कितना किलोमेटर हम जाकर आए तो ऐसा कुछ जो हम इसका यूज कर सकते हैं हर कोई जो है अपने अपनी इसाब से इसका यूज कर सकता है और उसके बाद होरनेट 2.0 के मीटर में आपको जो सबसे कास पीचर मिलता है जो कि परसनली मुझे कापी ज़्यादा पसंद आता है वो यह है आप इसमें जो है RPM में देखने को मिल जाता है साथ ही इस bike में service reminder यानि कि हमें अपनी bike कि कब servicing करानी चाहिए उसका reminder यानि कि वो feature भी हमें इस bike के digital meter में देखने को मिल जाता है और हाँ कभी कभी ये servicing करने के बात भी on हो जाता है तो उसको भी आप set कर सकते है साती में इसमें जो एक gear position indicator भी मिल जाता है यानि कि आपको अपने बाइक के meter में पता चलेगा कि आपकी बाइक अभी कौन से gear में चल रही है तो ये कापे जाधा helpful feature है साती में meter में हमें जो speed वाला feature भी मिलता है यानि कि हमारी बाइक अभी जो चल रही है वो कौन से speed में चल रही है वो आपको पता चल जाता है और meter में जो है neutral light भी देखने को मिल जाता है साती में जो है ABS light भी देखने को मिल जाता है जिससे में पता चलता है कि हमारी बाइक में जो है ABS work कर रहा है या फिर नहीं और उसके बाद जो हाइबीम लाइट भी देखने को मिल जाती है और दोनों साइड के इंडिकेटर का जो लाइट है वो भी मीटर में देखने को मिल जाता है इसके बारह में ज्यायदा कुछ बतानी की जरॐरत तो है नहीं और साथ ही में जो है डिजिटल क्लॉक यानि कि टाइम भी आप इसमें देख सकते हैं सेट रिसेट कर सकते हैं तो यह जो फीचर है ना टाइम वाला यह कापी ज्यादा हेल्पुल मुझे लगता है क्योंकि हमें अलग से मोबाइल वगेरी निकालने की जरूरत नहीं पड़ती तो हमारे थोड़ा सा टाइम इसमें टाइम देखने से बच जाता है तो अगर आपको पता नहीं कि टाइम सेट कैसे करते हैं तो आपको वापर दो सेट और रिसेट के बटन दीक रहे होंगे तो दोनों को यह आपको लगबग 5-6 सेकंड प्रेस करके रखना है उसके बाद हावर सेट करने के लिए आप लेट वाला बटन दबा देना हावर सेट होने के बाद राइट वाला दबा देना उसके बाद फिर से लेट वाला दबा कर आप मिनिट सेट कर लेना और राइट वाला दबाने के बाद आपका टाइम सेट हो जाएगा कुछ इस तरीके से आप टाइम सेट कर सकते हैं और उसके बाद जोए इसमें इंजिन मालपंक्शन की लाइड भी देखने को मिल जाती है जो कि अगर आप बाइक राइड करते टाइम भी अगर आपको ओन दिके तो समझ लेना कि आपके बाइक में कई न कई कोई न कोई प्राब्लम है और उसके बाद जोए इसके मीटर में आप फ्यूवल भी देख सकते हैं और जब भी लाश्ट लाइन इसका ब्लिंक करने लग जाए तो समझ लेना कि आपको जल्दी अपने बाइक में पेटरोल डालने की ज़रूरत है और उसके बाद बैटरी ओल्टेज का जो फीचर है वो भी आपको इसके मीटर में देखने को मिल जाता है और 2022 में इसमें एक और नया फीचर एड़ हो चुका है वो है साइज स्टैंड इंजिन कट अप सेंसर का लाइट यानि कि जब भी आपकी बाइक का स्टैंड नीचे होगा तो यह लाइट आउन हो जाएगा और आपको मिटर में दिख जाएगा कि आपकी बाइक का स्टैंड नीचे है तो कुछ इतने पीचर मिल जाते होंडा होरने 2.0 बाइक के डिजिटल मिटर में तो आप मुझे जो एक कमेंट करके जरूर बताना कि आपको इन में से कौन सा फीचर अच्छा लगा और कौन सा ऐसा फीचर है जो इस बाइक के डीजे टिलमेटर में एड़ होना चाहिए साती हरने 2.0 का आपको जो भी एक्सपिरियेंस है आपको जो भी सही लगता है गलत लगता है वह आप कमेंट करके बता सकते हैं और इसका 2022 आला मॉडल आ चुका है और उसमें जो कुछ चेंजस हो चुके हैं तो अगर आपको जानने हैं तो इसके उपर मैंने एक वीडियो बन गई होगी और समझ में आ गई होगी क्लियरली तो वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं अपने किसी प्रेंट के साथ वीडियो को शेर कर सकते हैं अगर उसको इस वीडियो से थोड़ा बहुत पाइदा हो सकता है तो और साती अगर आ और आपको बाइक से रिलेटेड ऐसे कापी सारे अलग-अलग टाइप के वीडियो देखना पसंदे तो आप चानल को सब्सक्राइब जरूर कर देना तो जल्दी मिलेंगे किसी और वीडियो में थैंक्स पर वाचिंग